हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में बिहार डी.एल.एड के लिए महत्वपूर्ण जीके जीएस का अध्ययन करने वाले हैं, जो परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इससे पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो इसका विभाजन माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। माउंटबेटन भारत के अंतिम वायसराय एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। सेकंड प्रश्न, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो कहाँ की गई थी? वैशाली में भिक्षुणी संघ की स्थापना की गई थी। बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। कहाँ दिया था दोस्तों? सारनाथ में दिया था। और बुद्ध के बचपन का नाम राहुल था। थर्ड प्रश्न, भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है? बताइए दोस्तों, किसे कहते हैं? तो बी आर मेहता को पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी कहा जाता है। और राष्ट्रीय पंचायती दिवस 24 अप्रैल को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 24 अप्रैल को। पंचायती राज की शुरुआत करने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान था। कौन था दोस्तों? राजस्थान था। चौथा प्रश्न, 1940 के व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन में दूसरा सत्याग्रही किसे चुना गया है? तो दूसरा सत्याग्रही किसे चुना गया दोस्तों? तो जवाहरलाल नेहरू को चुना गया है। और तीसरा सत्याग्रही के रूप में ब्रह्मदत्त को चुना गया है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से भी जानते हैं। और सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। पांचवा प्रश्न, अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति को कौन सा अधिकार है? तो बताइए दोस्तों, अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का विधायी अधिकार है। कौन सा है दोस्तों? विधायी अधिकार है। राष्ट्रपति का पद अनुच्छेद बावन से संबंधित है और, और राष्ट्रपति का महाभियोग अनुच्छेद इकसठ से संबंधित है और राष्ट्रपति का शपथ अनुच्छेद साठ से संबंधित है और राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने का अनुच्छेद 123 से संबंधित है। छठा प्रश्न, भारत का संपूर्ण उत्तरी मैदान पूरी तरह से किस मिट्टी से निर्मित है? तो किस मिट्टी से निर्मित है दोस्तों? ये जलोढ़ मिट्टी से निर्मित है। जलोढ़ मिट्टी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक बागर मिट्टी और एक खादर मिट्टी। सातवां प्रश्न, विद्युत बल्ब का फिलामेंट होता है तो किसका होता है दोस्तों विद्युत बल्ब का फिलामेंट? ये टंगस्टन का होता है। आठवां प्रश्न, जब प्रकाश किरणें संघन से विरल माध्यम जाती है तो, तो क्या होती है? तो ये सामान्य से दूर की ओर झुकती है, यानी ये अभिलंब से दूर झुकती है। जब प्रकाश की किरणें संघन से विरल जाती है तो अभिलंब से दूर झुकती है, और जब प्रकाश की किरणें विरल से संघन माध्यम में जाती है तो ये अभिलंब की ओर झुकती है। नौवां प्रश्न, डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो डायनेमो से दिष्ट धारा प्राप्त होती है। डायनेमो को जनरेटर कहते हैं और डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। दसवां प्रश्न, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? तो किसकी, किसने की थी दोस्तों? तो ये फ्राइडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की थी। ग्यारह नंबर, रेगिस्तान में पानी की कमी की स्थिति में उगने वाला पौधा है कौन सा है दोस्तों? पानी की कमी की स्थिति में उगने वाला पौधा ये जेरोफाइट्स है। क्या है दोस्तों? जेरोफाइट्स रेगिस्तान में पानी की कमी की स्थिति में उगने वाला पौधा है। बारह नंबर, निम्न में से कौन सी प्रमुख बीमारियां पराबैंगनी किरणों के कारण होती है? तो कौन सी बीमारी है? जो यह है त्वचा कैंसर है। तेरह नंबर, विधानसभा की गणपूर्ति कुल संख्या कितना हिस्सा है? तो यह एक बटा दस है। कितना है दोस्तों? एक बटा दस है। यही इसका आंसर होगा दोस्तों। यहाँ पर एक बटा दस होगा जो मिस प्रिंटिंग हो गया है। चौदह नंबर, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाज तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द किस संशोधन में जोड़े गए थे? तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन में उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में जोड़े गए थे। अभी तक प्रस्तावना में एक बार संशोधन किया गया है। पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से किस आकाशीय पिंड को पृथ्वी पुत्र कहा जाता है? तो पृथ्वी पुत्र मंगल ग्रह को कहते हैं। मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं। बुध सूर्य के काफी नजदीक वाला ग्रह है और शुक्र ग्रह भोर का तारा और गर्म तथा चमकीला ग्रह है।
सोलह नंबर, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जानते हैं? तो श्वेत महाद्वीप को अंटार्कटिका के नाम से जानते हैं, जबकि अफ्रीका को अंध महाद्वीप के नाम से जानते हैं। सत्रह नंबर, किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो महाद्वीपों का महाद्वीप एशिया महाद्वीप को कहते हैं। अठारह नंबर, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो उड़ीसा का शोक महानदी को कहते हैं और बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहते हैं और बिहार का शोक, बिहार का शोक को कोसी नदी को कहते हैं। उन्नीस नंबर, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? तो कौन सी है दोस्तों? ये ब्रह्मपुत्र नदी है। गोदावरी को दक्षिण भारत की नदी के नाम से जानते हैं तथा इसे वृद्ध गंगा भी कहते हैं। बीस नंबर, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये कावेरी नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात स्थित है। कावेरी नदी भारत में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात बनाती है। इक्कीस नंबर, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान किसे माना जाता है? तो किसे मानते हैं दोस्तों? ये कीबुल लमजाओ को मानते हैं। कीबुल लमजाओ मणिपुर में स्थित है। बाईस नंबर, मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो यूरिया की अधिकतम मात्रा मूत्र में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है दोस्तों? मूत्र में पाई जाती है। तेईस नंबर, मिनी माता रोग का कारण क्या है? तो इस रोग का कारण पारा है। क्या है दोस्तों? पारा है। पच्चीस नंबर, चौबीस नंबर, विश्व पशु दिवस कब मनाते हैं? तो बताइए दोस्तों, विश्व पशु दिवस चार अक्टूबर को मनाते हैं। दो अक्टूबर को राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाते हैं। दो अक्टूबर को महात्मा गांधी का जन्मदिन के रूप में भी मनाते हैं, जबकि पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं और बाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में भी मनाते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।